Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथ्स का Lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे 8th standard के लिए मैथ्स सब्जेक्ट का एक न्यू चैप्टर, एक फ्रेश चैप्टर आपके लिए शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्तों, जिसका नाम है चैप्टर नंबर 13 Congruence of Triangle. आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 1 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट Lecture video होने वाला है। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, इसके पहले ही जस्ट हमारा जो चैप्टर नंबर 12 था, पेरीमीटर एरिया, हम लोग ने उसको कंप्लीट किया था एंड उम्मीद करता हूं आपने जरूर से वो चैप्टर देखा होगा एंड उसको बहुत ही अच्छे से समझा होगा। आज हमारा नया चैप्टर की शुरुआत करेंगे Congruence of Triangle. इसमें हमारा पहला लेक्चर है, तो ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आज का अगर लेक्चर आपने देख लिया तो बहुत सारे ऐसे कंसेप्ट आपको पता चल जाएंगे और एक प्रैक्टिस सेट भी सॉल्व कराऊंगा, और वो आपने अगर देख लिया, समझ लिया तो बहुत ज्यादा आपको अपने एकेडमिक्स में हेल्प करेगा और आप अच्छे मार्क्स को स्कोर कर सकते हो। तो सबसे पहली बात, Congruence of Triangle ये एग्जैक्टली होता क्या है, इसको हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। Congruence of Triangle. अब Congruence of Triangle की अगर मैं बात करूं कि समझ लो कोई भी दो ट्रायंगल अगर आपको दिए हुए, लेट सपोज आपको एक ये ट्रायंगल दिया हुआ है, ठीक है ना, आपको समझ लो एक ये ट्रायंगल दिया हुआ है और दूसरा ट्रायंगल दिया हुआ है, लेट सपोज आपको इस प्रकार का एक जो है दूसरा ट्रायंगल दिया हुआ है, ठीक है। इसका नाम मैं दे देता हूं लेट सपोज ABC, इसका नाम मैं दे देता हूं XYZ। अभी आपको प्रूफ करना है या फिर आपको कोई पूछता है कि बताओ मुझे कि ये दोनों ट्रायंगल जो है वो कॉन्ग्रुएंट है कि नहीं। कॉन्ग्रुएंट का मतलब होता है, देखो चैप्टर का नाम ही कॉन्ग्रुएंस है, तो कॉन्ग्रुएंट जो वर्ड है, ये कॉन्ग्रुएंट का मतलब होता है बराबर होना, ठीक है ना। इसको स्पेलिंग थोड़ा अच्छे से लिखता हूं, कॉन्ग्रुएंट। कॉन्ग्रुएंट का ही मीनिंग होता है दोस्तों बराबर होना, इक्वल होना। यानी कि अगर मैं बोलूं कि ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है तो मैं कैसे लिखूंगा दोस्तों, इसको मैं लिखूंगा कि triangle A B C is congruent to. आप कॉन्ग्रुएंट लिखने के लिए इसका एक सिंबल होता है। सबसे पहले आप इक्वल का दो साइन बनाने का और उसके ऊपर उल्टा एस बना देने का। उल्टा एस मतलब सुला के एस, सोया हुआ एस, दिख रहा है आपको, उल्टा एस सोया हुआ एस। बस कैसे बनाना है आपको, देखो ये ऊपर एक बार गया फिर एक बार नीचे गया, ठीक है, ऐसा गैंग गैंग गैंग, ठीक है, गैंग गैंग, समझ में आ रहा है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग बना पाओगे। ये ये सिंबल, ये जो सिंबल दिख रहा है, इसको हम लोग बोलते हैं कॉन्ग्रुएंट का सिंबल। तो अगर कोई मुझे पूछता है कि ये दोनों जो ट्रायंगल है इसको बताओ कि ये दोनों कॉन्ग्रुएंट है, इसका मतलब दोनों इक्वल है, तो कैसे आप बताओगे कि triangle ABC is congruent to triangle XYZ, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अब ये जो कॉन्ग्रुएंट होते हैं उसके पीछे कुछ रीजन भी होगा, क्यों क्यों कॉन्ग्रुएंट है, क्यों सेम है, तो क्यों सेम होंगे, या तो उसके पीछे टोटल 4 से 5 रीजन है। तो एक एक करके मैं रीजन बताता हूं आप लोगों को, ठीक है। तो सबसे पहले ये तो बेसिक समझ में आ गया कि कॉन्ग्रुएंट का मतलब क्या होता है, ये तो आपको समझ में आ गया। लेकिन वो 4 से 5 जो रीजन है वो उसको मैं एक एक करके एक्सप्लेन करता हूं। तो शुरुआत करता हूं, इसको रफ करके एक एक करके शुरुआत करता हूं ताकि आप लोग को ईच एंड एवरी पॉइंट जो है वो अच्छे से समझ में आए, ठीक है। तो सबसे पहले ध्यान से देखिएगा, सबसे पहला जो टाइप का कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करने का जो टॉपिक है वो है S S S test. S S S test यानी कि इसका मतलब होता है दोस्तों side side and side test. तीन एस का मतलब होता है साइड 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 टेस्ट। अब इसका बेसिक मीनिंग हुआ क्या, जैसे मैंने आपको अभी भी बताया कि एक ट्रायंगल दूसरा ट्रायंगल, ये दोनों एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट है, तो कुछ कुछ रीजन होगा, कुछ टेस्ट करना पड़ेगा, तब मैं जाके बोल सकता हूं कि हाँ ये दोनों ट्रायंगल सेम है या फिर कॉन्ग्रुएंट है या फिर इक्वल है। तो कैसे, तो लेट्स सपोज कि मेरे पास एक ट्रायंगल है इस प्रकार से, ये एक ट्रायंगल हो गया, दूसरा ट्रायंगल है समझ लो इस प्रकार से, ठीक है, इसका नाम मैं देता हूं again A, this is B and this is C and this is X, this is Y and this is Z, ठीक है, समझ लो मैंने इसका नाम ले लिया, ठीक है। अब ये जो ए बी होगा समझ लो इसको मैंने एक लाइन खींच दिया, और यहाँ पे एक्स वाई जो होगा यहाँ पे मैंने एक लाइन खींच दिया, यहाँ पे बी सी जो होगा वो समझ लो मैंने दो लाइन खींच दिया, और यहाँ पे लाइक वाई जेड जो होगा उसको मैंने दो लाइन खींच दिया, एंड तीसरा जो ए सी होगा उसको मैंने तीन लाइन खींचा और यहाँ पे भी तीन लाइन खींचा। अब आप ये दोनों ट्रायंगल को जब देखोगे, <clears throat> दोनों ट्रायंगल को जब आप देखोगे तो आपको एक चीज समझ में आएगा कि ये जो ए बी नजर आ रहा है, ये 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 ट्रायंगल में, ये ट्रायंगल एबीसी में ए बी जो दिख रहा है इसके पास एक लाइन है, उसके बाद एक्स वाई जब देखोगे उसके पास भी एक लाइन है, यानी कि जो ए बी है और एक्स वाई है ये सेम हो गए। तो मैं क्या बोल सकता हूं कि एक्स सॉरी ए बी है ना पहला, तो ए बी जो है वो इक्वल है किससे, एक्स वाई से, कॉन्ग्रुएंट बोल सकता हूं, कॉन्ग्रुएंट है एक्स वाई से, वाई जेड से, सॉरी एक्स वाई नाम दिया ना, क्या लिख रहा हूं मैं भी, ए बी किससे है, एक्स वाई से, एक्स वाई लिखो यहाँ पे, एक्स वाई, समझ में आ रहा है, ये पहला चीज हुआ। दूसरा चीज आप देखोगे ये जो बीसी नजर आ रहा है, बीसी, ये बीसी और वाई जेड दोनों सेम सेम है, क्योंकि दोनों के पास दो दो लाइन है, मतलब दोनों सेम सेम है, तो मैं बोल सकता हूं कि BC is also congruent to Y Z. और तीसरा है एसी, एसी भी कॉन्ग्रुएंट है, किससे कॉन्ग्रुएंट होगा एसी, ये तीन लाइन वाला किधर है, एक्स जेड, तो एक्स जेड से, तो यानी कि ये तीनों के तीनों, पहली बात तो है क्या, ये तीनों कॉन्ग्रुएंट हो गए, लेकिन ये तीनों है क्या, ये एक साइड है, ये भी एक साइड है और ये भी एक साइड है, यानी कि तीनों के तीनों साइड जो है वो सामने वाले ट्रायंगल यानी बाजू वाले ट्रायंगल के तीनों साइड से कॉन्ग्रुएंट है। एक साइड एक साइड के कॉन्ग्रुएंट है, दूसरा साइड दूसरे साइड से कॉन्ग्रुएंट है, तीसरा साइड तीसरे साइड से कॉन्ग्रुएंट है। यानी कि मैं ओवरऑल क्या बोल सकता हूं कि ये जो पूरा का पूरा ट्रायंगल है जो मेरा एबीसी, ये पूरा का पूरा ट्रायंगल जो है एबीसी, वो मेरा पूरा का पूरा ट्रायंगल जो है वो एक्स वाई जेड से ही कॉन्ग्रुएंट है, एक्स वाई जेड से ही क्या है, कॉन्ग्रुएंट है। लेकिन क्यों कॉन्ग्रुएंट है, अभी अभी आपने प्रूफ किया, क्योंकि इसके तीनों के तीनों साइड जो है वही कॉन्ग्रुएंट है, तो ट्रायंगल भी तो कॉन्ग्रुएंट ही होगा ना। जब कोई भी ट्रायंगल के तीनों साइड सेम है, जब कोई दो ट्रायंगल है उसके तीनों के तीनों साइड सेम है, कॉन्ग्रुएंट है, तो ऑब्वियसली दोनों ट्रायंगल सेम ही तो हुए। तो हम लोग बोलेंगे कि triangle ABC is congruent to triangle XYZ by S S S test. आपको ऐसा लिख के दिखाना होता है, आपको एग्जाम में या फिर क्वेश्चंस पूछेंगे कि बताओ दो ट्रायंगल दिया रहेगा आपको और आपको बोलेगा कि बताओ ये दोनों कॉन्ग्रुएंट है कि नहीं, और कॉन्ग्रुएंट है तो कौन से टेस्ट से कॉन्ग्रुएंट है, तो आपने बता दिया कि ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है, वो भी एस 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 टेस्ट के वजह से कॉन्ग्रुएंट है, क्योंकि तीनों का साइड जो है वो सेम है। एस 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 मतलब side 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 test, clear है। तो ये था हमारा सबसे पहला टाइप का टेस्ट जिसका नाम है एस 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 टेस्ट, ठीक है, ये हो गया पहला। अब आपको एक और बताता हूं, बहुत सारे हैं वैसे, लेकिन आपको मैं मेन मेन बताऊंगा खाली, और उसके ऊपर से ही हम लोग आज एक प्रैक्टिस सेट सॉल्व करने वाले हैं, तो ध्यान से देखिएगा, ठीक है ना। सेकंड टाइप ऑफ टेस्ट जिसका नाम है एस ए एस टेस्ट।
ठीक है। अब एस ए एस टेस्ट का मतलब क्या होता है, इसको हम लोग बोलते हैं, एक होता है साइड, दूसरा होता है ए का मतलब एंगल, और तीसरा होता है फिर से साइड। तो साइड एंगल साइड टेस्ट जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं एस ए एस टेस्ट। अब जैसे कि एग्जांपल बताता हूं कि समझ लो ये मेरा ट्रायंगल है फिर से, ठीक है ना, ये एक ट्रायंगल हो गया, ठीक है, और एक और ट्रायंगल है मेरा, समझ लो इस प्रकार, ठीक है, इसका नाम है एक्स वाई जेड एंड फिर से इसका नाम मैं ले लेता हूँ ए बी सी। यहाँ पे मेरा जो वाई जेड है, ठीक है, वाई जेड जो है ये मेरा क्या है, कॉन्ग्रुएंट है बी सी से, समझ लो वाई जेड और बी सी सेम है। और एक और चीज मैं बोलता हूं कि मेरा एक्स वाई जो है वो भी कॉन्ग्रुएंट है मेरा किससे, ए बी से, ठीक है ना। ये साइड और ये साइड कॉन्ग्रुएंट है, ये साइड और ये साइड कॉन्ग्रुएंट है, लेकिन एक एंगल जो है जेड और इसमें एक एंगल है सी, ये दोनों भी एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट है, ठीक है, एंगल जेड और एंगल सी कॉन्ग्रुएंट है। तो यहां पे आप बोलोगे कि अगर मुझे कोई बोलता है प्रूफ करके दिखाओ कि ये दोनों ट्रायंगल सेम है, कॉन्ग्रुएंट है, तो कैसे बोलोगे? सबसे पहले आपने देखा कि ये जो ट्रायंगल है इसमें मेरा, मेरा जो साइड है जिसका नाम है एक्स वाई, तो एक्स वाई साइड जो है वो कॉन्ग्रुएंट है उसके किससे, ए बी से, एक चीज हो गया। दूसरा जो आप देखोगे कि इसमें वाई जेड जो है मेरा वो उसके बी सी से कॉन्ग्रुएंट है, सेम सेम है, देखो वाई जेड और बी सी सेम सेम है, एक ही एक ही डैश है, ठीक है। अब तीसरा यहाँ पे आपने देखा कि यहाँ पे जो है और कोई तीसरा साइड दिख रहा है क्या, मार्किंग दिख रहा है क्या, नहीं दिख रहा है, यानी कि जो तीसरा है वो एंगल है। तो एंगल मेरा जो जेड है यहाँ पे वो मेरा कॉन्ग्रुएंट है किससे, यहाँ पे एंगल सी से। तो यहाँ पे आपने देखा कि ये मेरा क्या है, साइड है, ठीक है, ये भी मेरा क्या है, साइड है, और तीसरा ये जो मेरा है एंगल है, यानी कि दो साइड और एक एंगल। तो यहां पे हम लोग क्या बोल सकते हैं कि जब मेरा एक साइड, कोई भी दो ट्रायंगल के बीच में दो साइड और एक एंगल कॉन्ग्रुएंट है, तो हम लोग बोल सकते हैं कि पूरे के पूरे ट्रायंगल भी होंगे आपस में कॉन्ग्रुएंट, यानी कि एक्स वाई जेड पूरा का पूरा ट्रायंगल दूसरे वाले एबीसी से कॉन्ग्रुएंट होंगे, या, यानी कि ये दोनों ट्रायंगल सेम है मेरे, लेकिन किससे टेस्ट है, कौन से टेस्ट से सेम है कि हमने देखा यहाँ पे एक साइड, दो साइड और एक एंगल। तो जब दो साइड और एक एंगल आ जाते हैं तो वो बन जाता है हमारा साइड एंगल साइड टेस्ट। तो यही टेस्ट से ये दोनों के दोनों ट्रायंगल जो है आपस में कॉन्ग्रुएंट हो गए और यही हमने प्रूफ करके भी दिखा दिया। तो ये हमारा सेकंड टाइप ऑफ टेस्ट जिसका नाम है side angle side test. Clear है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये भी आपको समझ में आ गया रहेगा। बहुत ईजी था दोस्तों इसको पहचानना। आपको कोई भी दो साइड अगर सेम दिखता है और एक एंगल दिखता है सेम, तो आपका बन जाएगा साइड एंगल साइड टेस्ट। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं हमारे अगले टाइप के टेस्ट की तरफ जिसका नाम है दोस्तों ए एस ए। ठीक है ना, ए एस ए की तरफ देखते हैं। बहुत ईजी है, बहुत ईजी तरीके से हम जा रहे हैं दोस्तों, ताकि आपको ईच एंड एवरी पॉइंट अच्छे से बता सके। ठीक है, चलो थर्ड टाइप का टेस्ट है हमारे लिए जो समझना है हमें, जिसका नाम है angle side angle, A S A test बोलते हैं इसको। ठीक है ना, ए एस ए टेस्ट जो कि होता है आपका एंगल साइड एंगल, नाम से पता चल जाएगा, यानी कि इसमें दो एंगल सेम होंगे और एक साइड सेम होगा। तो लेट्स सपोज फिर से एक ट्रायंगल कंसीडर करता हूं इस प्रकार का, समझ लो ये मेरा एक ट्रायंगल है और दूसरा एक और मेरा ट्रायंगल है, ठीक है, थोड़ा बड़ा बन गया, सेम बनाने की कोशिश करना ट्रायंगल को, कोई प्रॉब्लम नहीं, अलग भी बन जाता है। लेकिन देखो यहाँ पे समझ लो ये मेरा है A B C and this is my let suppose X Y and Z. यहां पे समझ लो मेरे पास एक चीज दिया हुआ है कि जो साइड मेरा बी सी है वो वाई जेड से कॉन्ग्रुएंट है, ठीक है। मेरा जो एंगल ए है वो एक्स से कॉन्ग्रुएंट है और एक और एंगल है मेरा बी, वो जो है वाई से कॉन्ग्रुएंट है। तो आप देखोगे यहां पे अगर मुझे कोई बोलता है कि बेटा बताओ कि ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है लेकिन कौन से टेस्ट से कॉन्ग्रुएंट है वो बताओ, तो कैसे पता लगाओगे कि यहां पे आपने देखा और आपको प्रूफ भी अगर करना रहेगा तो सबसे पहले अगर मुझे प्रूफ करना है तो आप देखोगे कि एक साइड जो है मुझे कॉन्ग्रुएंट दिख, दिख रहा है। यहाँ पे कौन सा साइड है ये, बीसी जो है मेरा साइड, बीसी मेरा कॉन्ग्रुएंट है, किससे कॉन्ग्रुएंट है, वाई जेड से है, लिख दिया मैंने। उसके बाद देखोगे एक एंगल ए जो है वो एक्स से कॉन्ग्रुएंट दिखाई दे रहा है मुझे, यानी कि एंगल ए जो है ये मेरा कॉन्ग्रुएंट दिखाई दे रहा है एंगल एक्स के साथ। और तीसरा आपको दिख रहा है कि ये बी और वाई भी कॉन्ग्रुएंट है, तो एंगल बी मेरा कॉन्ग्रुएंट है एंगल वाई के साथ। तो ये मेरा क्या है, साइड है, ये मेरा एंगल है, ये मेरा एंगल है, ठीक है। तो यहां पे आप जब देखोगे कि दो साइड हो गए, ठीक है ना। सीक्वेंस की अगर बात करें, सीक्वेंस भी आप बता सकते हो, ये एंगल, ये साइड है एंगल, तो पहले एंगल कंसीडर करेंगे, फिर साइड कंसीडर करेंगे, फिर एंगल, यानी कि ये दोनों के दोनों ट्रायंगल मेरे फिर से कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे, यानी कि ट्रायंगल ए बी सी कॉन्ग्रुएंट है किससे, ट्रायंगल एक्स वाई जेड से। और कौन से टेस्ट से कॉन्ग्रुएंट है, आपको कोई पूछता है तो बताओ कि मेरा एक एंगल, दूसरा मेरा साइड, तीसरा मेरा एंगल, यानी कि एंगल साइड एंगल टेस्ट से ये दोनों जो ट्रायंगल है वो दोनों आपस में क्या है, कॉन्ग्रुएंट है। क्लियर है? तो ये था हमारा तीसरा टाइप जिसका नाम था A S A test, angle side angle. वैसे एंगल एंगल साइड भी होता है, अगर दो एंगल लाइन से हम लोग ले लेंगे और उसके बाद साइड रहेगा तो एंगल एंगल साइड या फिर साइड एंगल एंगल ऐसा भी बोल सकते हैं, तो हम लोग कोई भी ऐसा ले सकते हैं, ठीक है। तो ये तीसरा हो गया। अब एक लास्ट टाइप का टेस्ट है आपके लिए, चौथा टाइप का टेस्ट जिसको हम लोग बोलते हैं हाइपोटेनियस साइड टेस्ट। तो ये भी बहुत सिंपल है, आप ध्यान से देखोगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। <clears throat> तो हाइपोटेनियस साइड टेस्ट कैसे पता लगेगा, फोर्थ वन नाम लिख लेते हैं पहले, हाइपोटेनियस, इसमें कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा, हाइपोटेनियस साइड टेस्ट, ठीक है। अब हाइपोटेनियस साइड टेस्ट आप जब देखोगे तो इसमें समझ लो दो ट्रायंगल में ड्रॉ करता हूं। लेट सपोज कि ये मेरा एक ट्रायंगल है और दूसरा मेरा ये ट्रायंगल है, ठीक है। थोड़ा सा और बड़ा बनाता हूं, ये दूसरा मेरा ट्रायंगल है, इसका नाम मैं देता हूं again A B C, this is X Y and Z. ये दोनों ट्रायंगल में एक चीज आप नोटिस करोगे, सबसे पहली बात कि यहां पे ये दोनों क्या है, राइट एंगल ट्रायंगल है, यानी कि इसका 90 डिग्री होगा, ये 90 डिग्री होगा, ये भी 90 डिग्री होगा। तो कभी भी आपको एक चीज याद रखना है कि जब ये 90 डिग्री होगा, ठीक है, तो हाइपोटेनियस साइड में ये होता है कि इसके जो हाइपोटेनियस होते हैं, इसका हाइपोटेनियस क्या हो जाएगा, AC, side opposite to 90 degree, 90 के अपोजिट सामने जो रहता है वो हाइपोटेनियस होता है। तो ये हाइपोटेनियस और ये मेरा वाई के अपोजिट क्या है, एक्स जेड, ये हाइपोटेनियस, यानी कि ये दोनों क्या होंगे, सेम होंगे, ये दोनों क्या होंगे, सेम होंगे। और एक और चीज है कि समझ लो ये इसका साइड है, ये उसका साइड है, ये दोनों भी सेम होंगे। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं यहाँ पे कि जो मेरा हाइपोटेनियस है यहाँ पे, ये मेरा हाइपोटेनियस यहाँ पे क्या है, हाइपोटेनियस मेरा ए सी, ये वाले ट्रायंगल में ए सी कॉन्ग्रुएंट है किससे, वहां पे है एक्स जेड से, एक्स जेड मेरा क्या है, हाइपोटेनियस है, तो ए सी मेरा एक्स जेड से जब कॉन्ग्रुएंट है, और दूसरा मेरा कोई भी एक साइड ले लो, जैसे कि बी सी ले लिया, तो बी सी मेरा कॉन्ग्रुएंट है किससे, जेड वाई से या फिर वाई जेड से बोल लो, ये दोनों एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट है, ये क्या है, साइड हो। तो अगर एक एक हाइपोटेनियस कॉन्ग्रुएंट है और एक साइड कॉन्ग्रुएंट है, तो हम लोग क्लियरली क्या बोल सकते हैं कि ये दोनों जो ट्रायंगल है, ट्रायंगल एबीसी कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा ट्रायंगल एक्स वाई जेड के साथ। कौन से टेस्ट से हो जाएगा, क्लियरली एक हाइपोटेनियस दूसरा साइड, तो हम लोग क्लियरली बोल सकते हैं। और कभी भी जब 90 डिग्री वाला चीज आता है ना, मतलब ऐसा राइट एंगल ट्रायंगल वाला आता है, तो जो कॉन्ग्रुएंस जो टेस्ट होता है वो हमेशा हाइपोटेनियस साइड टेस्ट ही होता है, ठीक है ना। तो हाइपोटेनियस साइड टेस्ट, ये टेस्ट से प्रूफ होता है कि ये दोनों के दोनों ट्रायंगल क्या है, एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट है, ठीक है दोस्तों। तो यही था हमारा चौथा टाइप का टेस्ट। उम्मीद करता हूं कि Congruence of Triangle क्या होता है, कौन से कौन से टाइप्स के टेस्ट होते हैं, और इससे हम लोग बता सकते हैं कि दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है कि नहीं, ये आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा, ठीक है दोस्तों। अब चलते हैं हमारे आखिरी सेशन की तरफ, यानी कि इस जो चीजें आपने सीखी है, अभी आपने सीखी है तो इंप्लीमेंट भी करना है। तो एक प्रैक्टिस सेट है, मैं आपको सॉल्व कराना चाहता हूं, वो प्रैक्टिस सेट का नाम है 13.1, इस चैप्टर का पहला प्रैक्टिस सेट। तो इसको भी देख लेते हैं, फिर हमारा आज का लेक्चर को स्टॉप करेंगे, ठीक है। तो पहला जो प्रैक्टिस सेट है इसको सॉल्व कर लेते हैं। चार पांच क्वेश्चन है जिसमें से मैं आपको दो से तीन एग्जाम्पल कराऊंगा एंड बाकी के होमवर्क दूंगा, क्योंकि ऑलरेडी मैंने बहुत सारे एग्जाम्पल्स के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश की है। तो हेडिंग डाल लेते हैं। सबसे पहले क्या है चैप्टर का, सॉरी प्रैक्टिस सेट का नाम, जिसका नाम है दोस्तों प्रैक्टिस सेट नंबर 12, कितना है, 12 नहीं है, 13 है, 13.1, ठीक है, 13.1, ठीक है, डाल दिया। ओके, अब सबसे पहला क्वेश्चन है, हम लोग को यही बोला है क्वेश्चन में, मेन क्वेश्चन तो यही बोला है कि प्रूफ करके दिखाओ एंड जो ट्रायंगल है ना उसको कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करके दिखाओ, ठीक है ना, कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करके दिखाना है और कौन से टेस्ट है, बाय विच टेस्ट, ये आपको मेन क्वेश्चन ऐसा दिया रहेगा, proof that the two triangles are congruent by which test. तो सबसे पहला एग्जांपल मैं लूंगा जो कि आपको डायग्राम दिया हुआ है, तो मैं डायग्राम बनाने की कोशिश करता हूं आप लोग के लिए यहाँ पे। लेट सपोज ये एक ट्रायंगल है आप लोग के लिए, ठीक है, इस प्रकार का एक ट्रायंगल यहाँ पे दिया हुआ है और एक और ट्रायंगल दिया हुआ है इसी प्रकार का, जो कि एकदम अटैच करके दिया हुआ है इस प्रकार से, समझ लो ये दो ट्रायंगल दिए हुए आपको, इसका नाम दे दिया है आपको, ठीक है, टच करके दिया हुआ है, ठीक है ना, टच करके ही बना देते हैं, चलो ठीक है। ये दोनों ट्रायंगल दिख रहा है आपको, दोनों एक दूसरे को टच है। तो इसके जो साइड्स दिए हुए वो है W X Y Z, W X Y and Z. और इसमें आपको देख के भी समझ में आ जाएगा कि ये आपका इधर दिया हुआ है एक साइड, ये आपको दिया हुआ है एक साइड, एंड ये आपको इधर पे गोला दिया हुआ है, गोला, ये समझाता हूं मैं, डॉट का मतलब होता है, डॉट का मतलब होता है एंगल, दिख रहा है। अब यहां पे आपको प्रूफ करके दिखाना है कि ये दोनों ट्रायंगल क्या है, कॉन्ग्रुएंट है। बहुत सिंपल है, हो जाएगा, देख के पता चल गया। कौन सा ट्रायंगल है बताओ, कौन सा ट्रायंगल से, कौन से टेस्ट से ये प्रूफ होगा। बहुत सिंपल। सबसे पहले आपने देखा कि यहां पे एक साइड आपको दिया हुआ है कॉन्ग्रुएंट, जो कि है ये वाला साइड डब्ल्यू एक्स दो लाइन है, डब्ल्यू वाई दो लाइन है, यानी कि डब्ल्यू एक्स और डब्ल्यू वाई क्या हो जाएंगे, डब्ल्यू एक्स जो है वो कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा किससे, डब्ल्यू वाई से। हो गया एक चीज। दूसरा चीज आपको नजर आ रहा है कि ये एक ही लाइन है जिसमें दोनों ट्रायंगल दिए हुए हैं, यानी कि ये जो डब्ल्यू जेड है, ये डब्ल्यू जेड है ये ट्रायंगल के लिए भी है और ये ट्रायंगल के लिए भी है, यानी कि ये जो बीच का लाइन है ये दोनों के लिए कॉमन है ना, तो दोनों के लिए सेम हो जाएगा। तो डब्ल्यू जेड जो है वो खुद से ही कॉन्ग्रुएंट हो गया, W Z congruent to W Z खुद से ही। और तीसरा चीज हमें एंगल देके रखा है, देखो दोनों एंगल, यानी कि जो मेरा एंगल यहां पे है दैट इज एंगल डब्ल्यू, ये वाला एंगल डब्ल्यू जो है वो खुद के एंगल से कॉन्ग्रुएंट हो गया। यानी कि आपने जब यहां पे नोटिस किया कि ये मेरा हो गया साइड, ये भी हो गया मेरा साइड, और तीसरा है मेरा एंगल, यानी कि दो साइड, जब दो साइड और एक एंगल होते हैं तो ये हम लोग क्या बोल सकते हैं कि ये जो ट्रायंगल है मेरा जिसका नाम है डब्ल्यू एक्स जेड, ये कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा दूसरे ट्रायंगल यानी कि डब्ल्यू वाई जेड के साथ। कौन से टेस्ट से हो जाएगा, बाय कौन से टेस्ट से हो जाएगा, साइड एंगल एंड साइड, दो साइड एक एंगल, यानी कि side angle side, S A S, S A S test से ये हम लोग ने प्रूफ करके दिखा दिया कि ये दोनों ट्रायंगल जो है आपस में कॉन्ग्रुएंट है by side angle side test. कितना सिंपल है दोस्तों, मुझे आप लोग बताओ कि इतना मेहनत हम लोग ने आपके लिए किया, ये ये लेक्चर की शुरुआत से चार चार आपको टेस्ट पढ़ाया, ये क्यों पढ़ा, ताकि आप देखते ही पहचान लगो। ये आपके सामने जब डायग्राम आएगा ना तो तुरंत आपको एक सेकंड लगेगा पहचानने में कि ये साइड है या एंगल है और ये भी साइड है, तो साइड एंगल साइड से ये प्रूफ हो जाएगा। प्रूफ करके दिखा दिया साइड एंगल साइड। समझ में आ रहा है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ रहा होगा बहुत ईजिली। एक और एग्जाम्पल क्वेश्चन नंबर वन का ही चल रहा है अभी, एक ही एक ही क्वेश्चन ही है इसमें, तो इसका सेकंड एग्जाम्पल भी करा देते हैं आपके लिए, ठीक है। फटाफट से देखो ध्यान से, बहुत मजा आ रहा है करने में, एंड आप लोग को भी उतना ही मजा आएगा जब आप लोग इसको प्रैक्टिस करोगे, ठीक है दोस्तों। अब नेक्स्ट एग्जांपल क्वेश्चन नंबर वन ही चल रहा है, क्वेश्चन नंबर वन का सेकंड एग्जांपल, ठीक है ना। सेकंड एग्जांपल का डायग्राम किस प्रकार है, एक ट्रायंगल दिया है मस्त एकदम बड़ा सा, ठीक है ना, इस प्रकार से ये आपको एक ट्रायंगल दिया हुआ है, ठीक है, बीच में पार्टीशन दिया हुआ है, ओके। यहां पे उन्होंने नेम दिया हुआ है आई जे के एल, ठीक है, this is I J K N L. यहां पे उन्होंने बोल के रखा है कि ये 90 डिग्री है, ये भी 90 डिग्री है, ठीक है, दोनों तो के दोनों 90 डिग्री है, और ऑब्वियसली बोल के रखा है ये जो है इससे कॉन्ग्रुएंट है, डायग्राम से दिख जाएगा, ये दो लाइन ये दो लाइन है, मतलब दोनों कॉन्ग्रुएंट है। तो आप सबसे पहले यहां पे देखोगे, क्या देखोगे कि ये 90 है, 90 के अपोजिट क्या है, आई जे, तो ये क्या होता है, हाइपोटेनियस। तो यहां पे क्लियरली दिख भी रहा है कि जो मेरा आई जे है वो किससे कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, हाइपोटेनियस से। तो ये हाइपोटेनियस तो उसका भी हाइपोटेनियस अपोजिट यानी कि I L से, तो ये I L से कॉन्ग्रुएंट हो गया और ये क्या है हमारे लिए हाइपोटेनियस है, तो ये हो गया हाइपोटेनियस। और दूसरा कोई भी एक साइड कॉन्ग्रुएंट होना चाहिए, तो साइड कॉन्ग्रुएंट जैसे कि आप देख पा रहे हो ये आई के, ये आई के इसके लिए भी है इसके लिए भी है, यानी कि ऑलरेडी कॉन्ग्रुएंट दिया हुआ है, सेम ही है ना दोनों के लिए। ये आई के जो है ये ट्रायंगल में भी आ रहा है और ये आई के जो है ये ट्रायंगल में भी आ रहा है, तो हम लोग बोल सकते हैं कि आई के जो है ये दोनों के दोनों में आ रहा है, तो आई के खुद से ही कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, तो ये एक साइड हो गया। तो जब एक हाइपोटेनियस और एक साइड कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे तो हम लोग क्लियरली लिख सकते हैं फाइनली कि ये जो ट्रायंगल है मेरा, पहला ट्रायंगल का नाम है आई जे के, आई जे के, वो मेरा सेकंड वाले ट्रायंगल जिसका नाम ले लेता हूं मैं I L के, ये दोनों से कॉन्ग्रुएंट हो गया। कौन से टेस्ट से हुआ, कौन से टेस्ट से हुआ, हाइपोटेनियस साइड टेस्ट। क्लियरली दिख रहा है यहाँ पे हाइपोटेनियस साइड टेस्ट से हमने इसको प्रूव करके दिखा दिया कि ये दो दोनों ट्रायंगल जो है आपस में कॉन्ग्रुएंट है बाय हाइपोटेनियस साइड सेट, क्योंकि हम लोगों ने डायरेक्टली देख लिया ना, यहाँ पे 90 डिग्री दे दिया मतलब हाइपोटेनियस तुरंत समझ में आ गया। तो डायग्राम देखते ही आप आंसर कर पाओगे कोई भी टाइप का टेस्ट कौन सा लगने वाला है और कौन से टेस्ट से ये लोग कॉन्ग्रुएंट होने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, और एक लास्ट आपको तीसरा एग्जांपल भी करा देता हूं, ये सेकंड हो गया, तीसरा एग्जांपल कराऊंगा, फिर चौथा एंड पांचवा ये आप लोग के लिए होमवर्क दूंगा। ठीक है, तो एक और लास्ट आज के लिए करा देता हूं जाते जाते थर्ड एग्जांपल, ठीक है, इस पर्टिकुलर प्रैक्टिस सेट का। तो थर्ड एग्जाम्पल करा देता हूं, कैसे आएगा, डायग्राम ड्रॉ कर लेते हैं सबसे पहले। ठीक है ना, इस प्रकार से डायग्राम दिया हुआ है कुछ, ठीक है, आ, ये डायग्राम हो गया इस प्रकार। ठीक है, आप लोग डायग्राम थोड़ा सा अच्छे से प्रॉपर से बनाओगे तो अच्छा लगेगा। ठीक है ना, मैं हाथ से बना रहा हूँ, थोड़ा सा टेढ़ा आपको दिख रहा होगा लेकिन आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है ना, ई एफ जी एच नाम दिया हुआ है, ई एफ जी एच, और क्या बोला है, कौन सा कौन सा कॉन्ग्रुएंट बोला है यहाँ पे कि ये जो है इससे कॉन्ग्रुएंट है, ये वाला जो है ये वाला इससे कॉन्ग्रुएंट है। आपको प्रूफ करके दिखाना है कि ये दोनों ट्रायंगल, ये ट्रायंगल ये ट्रायंगल दोनों एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट है और कौन से टेस्ट से कॉन्ग्रुएंट है ये प्रूफ करके दिखाना है। जगह पे आंसर खत्म हो गया कि ये साइड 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 टेस्ट है। कैसे, मैंने कैसे बोल दिया, देखते ही कैसे बोल दिया कि आप देखोगे कि पहले बोल दिया मेरा ये जी एफ जो है, ये मेरा जी एफ जो है, जी एफ गर्लफ्रेंड जो है, ठीक है, जी एफ किससे कॉन्ग्रुएंट है, सिंगल लाइन सिंगल लाइन, यानी कि एच ई से कॉन्ग्रुएंट है, दिख रहा है यहाँ पे, ये हो गया पहला साइड। ठीक है, अब एक चीज यहाँ पे दिया हुआ है, ई एफ जो है ये वाला एच जी से कॉन्ग्रुएंट है, दो लाइन दो लाइन क्लियर दिख रहा है। तो ई एफ जो है ये मेरा किससे कॉन्ग्रुएंट है, एच जी से कॉन्ग्रुएंट है, एच जी से कॉन्ग्रुएंट है, ये हो गया दूसरा साइड। और तीसरा साइड आप देखोगे कि ये जो ई एफ का लाइन दिख रहा है बीच में, ये दोनों ट्रायंगल में आ रहा है, मतलब ये ट्रायंगल में भी ई जी है, ये ई, ये जी और ई इसमें भी है इसमें भी है, यानी कि ये कॉमन लाइन है, तो कॉमन लाइन मतलब कॉन्ग्रुएंट, तो यानी कि जो ई जी है वो खुद से ही कॉन्ग्रुएंट है क्योंकि वो दोनों के दोनों के ट्रायंगल में ही आ रहा है वो। ठीक है, तो ये भी तीसरा साइड हो गया। तो हम लोग बोल सकते हैं कि ये जो ट्रायंगल है मेरा जिसका नाम है, सबसे पहले ट्रायंगल का नाम क्या लेता हूं मैं, जी एफ ई, और दूसरा ट्राइंगल नाम लेता हूं जी ई एच। ये दोनों ट्राइंगल क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। कौन से टेस्ट से हुए, by which test, side side side, यानी कि एस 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 टेस्ट। समझ में आ रहा है दोस्तों, ये हमने प्रूफ करके दिखा दिया यहाँ पे, यानी कि this two triangles are congruent to each other by side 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 test. Clear है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये भी आपको समझ में आ गया होगा। बहुत ही सिंपल एंड बहुत ही मजेदार और इंटरेस्टिंग प्रैक्टिस सेट था और ये चैप्टर भी है मजेदार, तो उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया। Question number four and question number five जो एग्जांपल है, फोर्थ एग्जांपल, पांचवा एग्जांपल, ये आप लोग के लिए होमवर्क दे रहा हूं, जरूर से इसको करना और, और देखना कि कौन से टेस्ट से ये दोनों कॉन्ग्रुएंट हो रहे हैं, होमवर्क के तौर पे लेना। और आज का लेक्चर यहीं पे मैं स्टॉप करता हूँ, जिसमें ऑलरेडी हमने बहुत सारी बेसिक चीज पढ़ी और प्रैक्टिस सेट थर्टीन पॉइंट वन भी खत्म किया। जल्द मिलेंगे हमारे अगले लेक्चर में, लेक्चर नंबर टू में, इसके आगे के और भी ऐसे ही बेहतरीन एग्जाम्पल्स आपको सॉल्व कराएंगे। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही। कैसा लगा है हमारा पहला लेक्चर इस चैप्टर का, और ये चैप्टर आपको कैसा लग रहा है शुरुआत में, प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, यूजफुल लग रहा है फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ, फटाफट से शेयर कर देना। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.